हेलो एवरीवन, इस वीडियो में आज डिस्कस करेंगे Chlor-Alkali Process और लास्ट में इससे रिलेटेड एमसीक्यू भी डिस्कस करेंगे। और Chlor-Alkali Process में अल्कली का भी फॉर्मेशन होता है और chlorine का भी फॉर्मेशन होता है, तो उसका यूजेज भी डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले अब ये डिस्कस करेंगे कि Chlor-Alkali Process में क्लोर अल्कली जो है नाम क्यों रखा गया। इसलिए रखा गया क्योंकि क्लोर फॉर होता है chlorine, यानी chlorine का भी फॉर्मेशन होता है इसमें, और अल्कली मतलब होता है sodium hydroxide, बोले तो स्ट्रॉन्ग बेस। तो वैसा प्रोसेस जिसमें chlorine का भी फॉर्मेशन होता है और अल्कली मतलब sodium hydroxide का भी फॉर्मेशन होता है, इसीलिए इस प्रोसेस को Chlor-Alkali Process बोला गया है। तो Chlor-Alkali Process में एक्चुअली में हम रिएक्टेंट में क्या लेते हैं, एक्चुअली में हम chlorine और sodium hydroxide बनाते हैं कहाँ से, तो वो भी डिस्कस करना ज़रूरी है। तो सबसे पहले उसको समझने के लिए ब्राइन समझना पड़ेगा। तो ब्राइन मतलब होता है नमक का पानी, मतलब सॉल्ट वाटर का सॉल्यूशन, यानी NaCl plus water. अब जो सॉल्यूशन बनेगा वो brine Solution कहलाएगा। इतना ही समझना है आपको। अब क्या करना है, brine Solution में इलेक्ट्रिसिटी पास कराना है। तो देख लें brine Solution है क्यों, क्योंकि aqueous solution of sodium chloride is known as brine. तो देख लें aqueous solution of sodium chloride है, अभी NaCl में वाटर डाल दिए तो aqueous solution of sodium chloride बन गया। इसमें इलेक्ट्रिसिटी पास कराते हैं तो क्या हुआ, NaOH बन गया, chlorine gas release हुआ और hydrogen गैस भी रिलीज हुआ। तो इसीलिए बोला गया है इसको Chlor-Alkali Process, क्योंकि क्लोर फॉर क्या होता है, यहाँ पे भी आप ध्यान दें इस प्रोसेस में, in the process, in this process, यहाँ पे देख लें आपको पता चल जाएगा। दिस, इस प्रोसेस में क्या होता है कि क्लोर फॉर होता है chlorine और अल्कली फॉर होता है sodium hydroxide, इसीलिए इस प्रोडक्ट, इस, इस प्रोडक्ट को, इस प्रोसेस को Chlor-Alkali Process बोला गया है। ये आपको समझ में आ गया। अब ये समझना है कि एक्चुअली में ये sodium hydroxide, chlorine gas और hydrogen गैस बना कैसे है, ये समझना ज़रूरी है। तो देख लेते हैं आगे फिगर में आपको मैं अच्छे से डिस्कस करूँगा। अभी यहाँ पे फिगर आपको मैं दिखाना चाहूँगा। ये देखिए फिगर, इस फिगर में क्या करना है, एक आप लेते हैं कि बीकर लेते हैं, इस बीकर में आपने क्या रखा है, तो सॉल्यूशन लिए हैं सोडियम क्लोराइड का, मतलब brine Solution लिए हैं, ठीक है। इस brine Solution में आप दो मेटल रॉड डुबोए हैं। इस दोनों मेटल रॉड का जो है, एक मेटल रॉड को आपने बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट किया है और एक मेटल रॉड को बैटरी के निगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट किया है। यानी आपको समझ में आया, जो मेटल रॉड को आपने बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट किया है उसको एनोड बोलते हैं, और जो मेटल रॉड को बैटरी के निगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट किया है उसको हम कैथोड बोलते हैं। ये बात आपको समझ में आ गया। अब क्या करना है, ये कैथोड और एनोड यानी मेटल रॉड दो इसलिए लिए गए हैं कि बैटरी से कनेक्ट कर दिए हैं। अब इस ये जो इस सॉल्यूशन में डुबोया हुआ है, तो बैटरी जो ही कनेक्ट करेंगे, ऑन करेंगे, तो इसमें इलेक्ट्रिसिटी पास करना स्टार्ट कर देगा। तो इसका मतलब हुआ कि brine Solution में आपने इलेक्ट्रिसिटी पास कराया। अब क्या करना है, brine Solution जो कि NaCl और वाटर का मिक्सचर है, ये आयोनाइज्ड हो जाएगा। यानी ये सॉल्यूशन आयोनाइज्ड होकर के क्या बनेगा, NaCl ionised होकर N A C, Na plus Cl minus में टूटेगा, वाटर आयोनाइज्ड होकर H plus O H minus में टूटेगा। अब क्या होगा, इसी के अंदर जो ये हो अट्रैक्शन होना स्टार्ट कर देगा, Na plus attract हो जाएगा OH माइनस से, बना लेगा sodium hydroxide. फिर बच क्या गया आपके पास, chlorine बच गया और यानी Cl minus बच गया और H plus बच गया आपके पास। तो ध्यान से आपके पास क्या बचा, Cl minus बचा और H plus बचा। अब ये क्या होगा, Cl minus कहाँ अट्रैक्ट होना चाहेगा, एनोड पे कि कैथोड पे? तो ऑफकोर्स कि एनोड पे अट्रैक्ट होना चाहेगा, क्योंकि ये Cl पे माइनस चार्ज है, एनोड पे प्लस रहता है, इसलिए अट्रैक्शन हो जाएगा, यानी एनोड पे chlorine गैस जमा हो जाएगा। फिर कैथोड पे क्या जमा होगा, कैथोड पे माइनस चार्ज रहता है, यानी माइनस चार्ज कैरी करता है, यानी मेटल रॉड जो है जो निगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट है, तो यानी इस पे माइनस चार्ज कैरी कर रहा है एक तरह से। तो H plus कहाँ अट्रैक्ट होना चाहेगा, कैथोड पे जाना चाहेगा, मतलब कैथोड पे कौन सा गैस जमा हो रहा है, hydrogen गैस जमा हो रहा है। अब समझेंगे एट एनोड पे, एक्चुअली में एट एनोड पे हाफ इक्वेशन क्या होगा। तो एक्चुअली में देखें Cl minus गया था एनोड पे, तो Cl minus है, इसका मतलब chlorine पे एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा है, तो ये न्यूट्रल होने के लिए एक इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, लूज करेगा, तो ये न्यूट्रल हो जाएगा, Cl2 बनाएगा, Cl नहीं बनाएगा, Cl2 बनाएगा, क्योंकि गैस जो है एक्स टू फॉर्म एग्जिस्ट करता है जनरली, तो इसलिए ये Cl2 बनेगा। अब ये बैलेंस करेंगे तो यहाँ पे आपको 2 लगाना पड़ेगा, तभी तो दोनों तरफ chlorine बैलेंस होगा। लेकिन इसके चक्कर में माइनस चार्ज कितना हो गया, 2 माइनस चार्ज हो गया। जब 2 माइनस चार्ज किसी एलिमेंट पे है मतलब उस पर 2 इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा है, तब ये न्यूट्रल होने के लिए 2 इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, यानी अब ये बैलेंस हो गया। यानी यही है half equation at anode. अब half equation at cathode भी डिस्कस कर लेते हैं। कैथोड पे क्या होता है आप, अच्छा एक मिनट, अभी आपने देखा था कि एट एनोड पे इलेक्ट्रॉन लूज हो रहा था, इसका मतलब हुआ कि इलेक्ट्रॉन का लॉस होता है एट एनोड पे, और जहाँ पे इलेक्ट्रॉन का लॉस होता है वो प्रोसेस वहाँ पे ऑक्सीडेशन कहलाता है। जस्ट अपोजिट एट कैथोड पे क्या होगा, ऑक्सीडेशन सॉरी इलेक्ट्रॉन का गेन होगा। वो कैसे, देखिए कैथोड पे H plus गया, अब जाहिर सी बात है H पे प्लस है तो इस पे इलेक्ट्रॉन की कमी है, तो इसलिए ये इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा, गेन करेगा, इसलिए न्यूट्रल होना चाहेगा, गेन करके H2 form बनाएगा। लेकिन बैलेंस करेगा तो यहाँ 2 लगाओगे आप, इसलिए इसके चक्कर में 2 प्लस हो गया, मतलब इस पर 2 इलेक्ट्रॉन का लॉस है, इसलिए 2 इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा ये। तो देखिए एक्चुअली में कैथोड पे क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन का गेन हो रहा है, इसीलिए यहाँ पे कहेंगे रिडक्शन हो रहा है, क्योंकि रिडक्शन में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन का गेन होता है। ऑक्सीडेशन में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन का लॉस होता है।
तो इस तरह से आपने देखा कि sodium hydroxide कैसे बना, ठीक है, chlorine gas कैसे बना, ये भी आपने देखा एक्चुअली में brine Solution से, ठीक है। तो brine Solution से तीन चीज़ें बना है, क्या क्या चीज़ बना है? Brine Solution में इलेक्ट्रिसिटी पास कराने से अल्कली बना है, chlorine बना है और hydrogen गैस भी बना है। यहाँ पे अल्कली मेन प्रोडक्ट है, लेकिन ये दोनों बाय प्रोडक्ट है, यानी बाय प्रोडक्ट में कौन सा गैस रिलीज होता है in the chlor alkali process, तो chlorine gas रिलीज होता है और hydrogen गैस रिलीज होता है। तो सवाल ये आता है कि एट एनोड पे कौन सा गैस जमा होगा, तो अभी मैंने आपको सिखाया एनोड पे प्लस चार्ज कैरी करता है, तो इसलिए सी एल जो है माइनस चार्ज कैरी करता है, इसलिए अट्रैक्शन के थ्रू एनोड पे chlorine gas ऑब्जर्व होगा। इस तरह से आप ट्रिक लगा सकते हैं। अब आपको तीन चीज़ें बना है, तो पहला चीज़ें आपका बना था sodium hydroxide, तो इसको इसका यूजेज डिस्कस कर लेते हैं। तो फर्स्ट यूजेज देखिए, used for making soap, very very important usage है। अब ये सोप में यूज आपने कर लिया तो डिटर्जेंट्स को भी बनाने में कर लीजिए, तो ये भी याद हो गया। अब पेपर को भी बनाने में कर लीजिए, ये भी याद हो गया। और तो और मेटल्स को डीग्रीसिंग में इसका यूज करते हैं, तो ये भी ध्यान रखना है। और लास्ट में रिफाइनिंग ऑयल, मतलब ऑयल को रिफाइन करने में भी sodium hydroxide का यूज करते हैं। आगे देखते हैं यूजेज ऑफ chlorine gas, यानी ये भी फॉर्मेशन हुआ है Alkali Process में, इसलिए इसका भी यूजेज देख लेते हैं। फर्स्ट यूजेज देखते हैं यूज इन वाटर ट्रीटमेंट, मतलब कि वाटर में जो है बैक्टीरिया प्रेजेंट रहते हैं, इस बैक्टीरिया को ख़त्म करने के लिए हम chlorine गैस का यूज करते हैं। नेक्स्ट यूज देखिए, used in manufacturing bleaching powder, तो ऑफकोर्स की bleaching powder बनाने में हम chlorine गैस यूज करते थे, क्योंकि स्लैक्ड लाइम में या फिर बोलें इसको तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में जब आप chlorine गैस पास कराते हैं एट 40 डिग्री सी, तो ये क्या बना देता है, bleaching powder बना देता है। मतलब bleaching powder बनाने में आपने कौन सा गैस यूज किया है, तो chlorine गैस यूज किया है, ये भी समझ में आ गया। और एक और ट्रिक लगा लीजिए, जितने भी कंपाउंड में chlorine प्रेजेंट है वो सारे कंपाउंड में, लगभग सारे में नहीं, लगभग कंपाउंड में chlorine गैस का यूज किया जाता है। जैसे पीवीसी, पीवीसी का फुल फॉर्म होता है poly, P for poly, V for vinyl, उसके बाद सी फॉर क्लोराइड होता है। तो ये जो सी फॉर क्लोराइड हुआ है, एक्चुअली में कहीं ना कहीं पीवीसी में chlorine प्रेजेंट है, और तो जब इसमें chlorine प्रेजेंट है ऑलरेडी तो ये बनाने वक्त chlorine गैस का यूज किया गया होगा, इसीलिए पीवीसी के मैन्युफैक्चरिंग में, पीवीसी के मैन्युफैक्चरिंग में हम chlorine गैस यूज करते हैं। इस तरह से याद रख सकते हैं आप। और क्लीन वाटर को क्लीन करने में तो करते ही हैं, इसलिए वाटर चाहे जहाँ पे भी हो, तो स्विमिंग पूल्स में है तो स्विमिंग पूल्स में वाटर को ट्रीटमेंट करने के लिए, क्लीन करने के लिए chlorine गैस ही यूज करते हैं। लास्ट देख लीजिए इसका यूजेज सी एफ सी, सी का सी फॉर होता है क्लोरो, ठीक है, आप पढ़े होंगे। एफ फॉर होता है फ्लोरो, ठीक है। उसके बाद सी एस मतलब होता है कार्बन, सी एस मतलब क्या होता है, कार्बन्स। तो सी क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स में देखिए एक्चुअली इसमें भी chlorine प्रेजेंट है, chlorine क्लोरो है, तो chlorine प्रेजेंट है, इसका मतलब कहीं ना कहीं chlorine गैस का यूज यहाँ पे भी किया गया होगा। लास्ट में देखते हैं क्लोरोफॉर्म का formula C H C L three, यहाँ भी chlorine प्रेजेंट है, तो कहीं ना कहीं chlorine गैस का यूज इसमें भी किए गए होगा। तो इस तरह से आप याद रख सकते हैं। लास्ट में देखते हैं usage of hydrogen gas. First of all ये जो है देखते हैं इसका इंपॉर्टेंट यूज है, ये रॉकेट्स के फ्यूल में यूज किया जाता है। और सेकेंड यूज देखिए एन टू प्लस क्या एच टू जो है बनेगा वो क्या बनेगा, तो अमोनिया गैस ही बनेगा, और इस अमोनिया गैस का यूज हम फर्टिलाइज़र में करते हैं। तो कहीं ना कहीं hydrogen गैस का देखिए यूज किए हैं अमोनिया गैस को बनाने में, तो इस तरह से ध्यान रखेंगे आप। लास्ट यूजेज देखिए hydrogen का, used in hydrogenation of oil to get vegetable ghee, और जो ऑयल से वेजिटेबल घी बनाने में हम hydrogen गैस का हेल्प लेते हैं। और जो ये वेजिटेबल घी बना है इसी को मार्जेरिन बोलते हैं, है ना। वेजिटेबल घी को ही क्या बोलते हैं, मार्जेरिन बोलते हैं। I hope कि आपको ये समझ में आया होगा। अब हम एमसीक्यू डिस्कस करते हैं। फर्स्ट एमसीक्यू देखिए, when electricity passes through NaCl aqueous solution, जब brine Solution में, इसका मतलब ये हुआ ना कि brine solution, aqueous solution of sodium chloride मतलब brine Solution, तो उसमें इलेक्ट्रिसिटी पास कराने से क्या-क्या चीज़ बनता है, मैंने अभी आपको बताया तीन चीज़ों का फॉर्मेशन होता है, sodium hydroxide plus chlorine gas plus hydrogen gas. तो यहाँ पे डायरेक्ट मैं आंसर बोल दे रहा हूँ, chlorine गैस यहाँ पे भी है, hydrogen गैस भी है साथ में, तो इसीलिए ये आंसर थ्री नंबर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Table salt is raw material for the production of following, मतलब बोला है कि टेबल सॉल्ट का जो है यूज किसके प्रोडक्शन में करते हैं, तो यहाँ पे sodium hydroxide के प्रोडक्शन में तो करते ही हैं, साथ ही साथ washing soda भी आपको पढ़ना है, उसमें भी एन ए सी एल का यूज करते हैं, baking soda के भी प्रिपरेशन में हम यूज करते हैं। कहीं ना कहीं आप देखेंगे कि एन ए सी एल कहीं ना कहीं आपको मिल जाएगा, तो इसलिए कहेंगे कि ये जो सारा जो आपका ऑप्शन था उसमें सभी में रॉ मटेरियल को बनाने में हम टेबल सॉल्ट मतलब एन ए सी एल का यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The chlor alkali process is used produced, यानी chlor alkali process, यहाँ पे क्लोरो नहीं होगा, ये ओ हट जाएगा। Chlor alkali process is use to produce किसमें, तो अभी मैंने आपको बताया sodium hydroxide को बनाने में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं आपका, which gas is used for producing margarine, यानी मार्जेरिन मतलब होता है वेजिटेबल घी, अभी मैंने आपको बताया, तो उसमें कौन सा गैस जो है यूज करते हैं किसको बनाने में, मार्जेरिन बनाने में, मतलब वेजिटेबल घी बनाने में। ऑफकोर्स कि आपको याद होगा hydrogen गैस का यूज करते हैं, और इसीलिए इस प्रोसेस को हाइड्रोजनेशन प्रोसेस भी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि हाइड्रोजनेशन प्रोसेस में hydrogen गैस को ऐड किया जाता है।
फिफ्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, इन द क्लोराइड यानी chlor alkali process by products gas, chloride यहाँ लिखा हुआ है, क्लोर होगा, तो क्लोर अल्कली प्रोसेस में कौन सा दो गैस बाय प्रोडक्ट होता है? तो आंसर ही डायरेक्ट मैं बता देता हूँ, hydrogen गैस और chlorine gas दोनों ही बाय प्रोडक्ट्स के फॉर्म में, ये प्रोडक्ट के फॉर्म में बनता है। अब आप आगे देखिए six number question, brine is an, brine क्या है? एक तरह से ये कह रहा है ये question, aqueous solution of sodium chloride. It's a very easy question. Next question चलते हैं, sodium hydroxide is a, sodium hydroxide जो है क्या है, स्ट्रॉन्ग बेस है कि वीक बेस है? ऑफ कोर्स किसका पीएच वैल्यू 14 होता है, इसलिए कौन सा बेस होगा, स्ट्रॉन्ग बेस होगा। तो आंसर क्या हो जाएगा, 2 नंबर हो जाएगा। यहाँ वेज लिखा हुआ है, कट कर दें, बेस होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, sodium hydroxide is used, antacid में तो होना नहीं है, सोप बनाने में करते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ऑप्शन। इसका यूज कहाँ करते हैं, सोप को बनाने में करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, which of these is an important source of sodium chloride, यानी इंपॉर्टेंट सोर्स सोडियम क्लोराइड का कौन है? तो सी वाटर है। ऑफकोर्स कि सी वाटर में सबसे ज़्यादा क्या पाया जाता है, तो NaCl पाया जाता है। एक्चुअली में वाटर को छोड़ दें तो, यानी मतलब सॉल्यूट पार्टिकल में NaCl सबसे ज़्यादा पाया जाता है, ये ध्यान रखना है आपको। तो यही बोल रहा है कि कौन सा इंपॉर्टेंट सोर्स है मतलब सोडियम क्लोराइड का, तो सी वाटर इंपॉर्टेंट सोर्स है सोडियम क्लोराइड का। टेन नंबर क्वेश्चन देखिए, which of these is an important use for rock salt, यानी रॉक सॉल्ट का यूज हम कौन से के यूज में करते हैं? तो डायरेक्ट मैं आंसर बोल दे रहा हूँ, to treat icy roads in winter. Winter country में क्या होता है कि रोड पे भी बर्फ़ जमा हो जाता है। अब ये क्या हुआ है, ट्रांसपोर्ट व्यवस्था तो पूरा व्यस्त हो जाता है, जाम लग जाता है। तो इस आइस को पिघलाने में, मेल्ट कराने में हम NaCl का ही हेल्प लेते हैं। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। In the electrolysis of dilute sodium chloride solution what gas is produced at anode, मतलब इलेक्ट्रोलाइसिस ऑफ brine Solution करते वक्त एनोड पे कौन सा गैस जमा होता है? तो मैंने अभी बताया कि पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट होता है एनोड, और ऑफकोर्स कि सी एल माइनस अट्रैक्शन के थ्रू यहाँ पे जमा होगा। मतलब कौन सा गैस जमा होगा एनोड पे, chlorine गैस जमा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। In the electrolysis of dilute sodium chloride solution what gas is produced at cathode. तो कैथोड किसको बोलते हैं, जो निगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट है। ऑफकोर्स की निगेटिव टर्मिनल में यानी निगेटिव चार्ज में कौन सा अट्रैक्शन होना चाहेगा, तो एच प्लस अट्रैक्शन होना चाहेगा। तो ऑफकोर्स की कैथोड पे कौन सा गैस जमा होगा, अब hydrogen गैस जमा होगा। आंसर थ्री होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। What is the correct half equation for the cathode in the electrolysis of sodium chloride solution. मैंने अभी बताया ये थर्ड नंबर आंसर होगा, यहाँ पे प्लस दे लें, एच प्लस होगा। तो यानी एच प्लस में जब एक्चुअली में अगर टू लगा दें बैलेंस करने के चक्कर में तो टू इलेक्ट्रॉन को ये गेन करेगा कि टू माइनस है इस पर अगर देखा जाए तो, तो ये क्या हो जाएगा, न्यूट्रल हो जाएगा, एच टू के फॉर्म में बन जाएगा। तो इसलिए इसका जो हाफ इक्वेशन होगा कैथोड पे क्या होगा, थर्ड नंबर आंसर होगा। अब देखिए fourteen number question, what is hydrogen of obtain used for as a fuel. तो इसका आंसर डायरेक्टली मैं बता देता हूँ, फूड एडिटिव के फॉर्म में इसका यूज करते हैं इसीलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, what is chlorine used for, यानी chlorine का यूज्ड, यानी chlorine used, what is a chlorine used for, ठीक है। तो chlorine का यूज्ड कहाँ करते हैं, या मतलब या सोचें कि chlorine gas का यूज क्यों करते हैं, तो यहाँ पे दिया है kill bacteria in drinking water, यानी ड्रिंकिंग वाटर में जो बैक्टीरिया को प्रेजेंट रहता है उसको ख़त्म करने के लिए, किल करने के लिए हम chlorine गैस यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, what is sodium hydroxide used for, यानी sodium hydroxide का यूज किस में करते हैं या किसके लिए करते हैं, तो पेट्रोल सॉरी सोप बनाने में करते हैं, पेट्रोल बनाने में नहीं करते हैं, ना ही प्लास्टिक बनाने में करते हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा, वन नंबर हो जाएगा। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि क्वेश्चन जो है Chlor-Alkali Process से कैसे पूछा जाएगा आपको। तो Chlor-Alkali Process में आपने सीखा कि brine Solution क्या है, यानी brine Solution के बाद उसके बाद आपने सीखा कि sodium hydroxide का फॉर्मेशन कैसे हुआ है, उसके बाद उसका यूजेज आपने देखा, फिर chlorine gas का यूजेज आपने देखा, फिर hydrogen गैस का यूजेज देखा। इसका और साथ ही मैं ये क्वेश्चन भी कहना चाहूँगा कि यहाँ से जो है क्वेश्चन आपका लॉन्ग भी बनेगा और इससे ऑब्जेक्टिव भी क्वेश्चन बनते हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। तो I hope कि मैंने आपको बेहतर समझाने का कोशिश किया हूँ। अगर रियली में आपको समझ में आया है तो प्लीज़ मेरा सपोर्ट करें सब्सक्राइब बढ़ाने में, और लाइक कर लाइक भी किया करें और कमेंट तो ज़रूर करें मुझे सजेस्ट करने के लिए। तो चलिए आज के लिए इतना ही, धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।